Hello and welcome friends, जैसा कि कलम ने आपको एक छोटा सा कोड दिखाया था जिसकी मदद से आप अपना AI बना सकते हो, उसी में कुछ implementation किया है और यहाँ पर जो module डाउनलोड किया था ना, उसी को आपको डाउनलोड करना होगा और फिर यह सारा कोड लिखना होगा, आप यह कोड जो लिखा इस AI के मदद से, तो तयार है आप, चलिए यह स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले यहाँ पर run करवाने के लिए यह दिखिए run का button दिया होगा, यहाँ पर click करते ही जैसे ही मैं बोलूँगा, वैसे ही यहाँ पर यह shutdown हो जाएगा, तो चलिए start करते हैं, तो यह देखिए, shutdown, ल आप देखिए, यहाँ से मैं दुबारा से इसको open करता हूँ, चुकि यह visual studio code था, तो visual studio code के ऊपर यह program मैंने run कराया था, इसको मैं open करता हूँ, अलेड़ी यह आपको open मिलेगा, अब पर देखिए, यहाँ पर मैं करने वाला हूँ run command को open, run जो command होता है, मैं आपको दिखात हूँ कैसा दिखेगा, यह देखिए, यह है आपका run command, ठीक है, तो यह मैरे बोलने पर open होगा, यह कैसे होगा, चलिया यह देखते हैं और समझते हैं इसको, ठीक है, तो सबसे पहले इसको run करता हूँ, यह run की आमने, run, तो देखिए, यह run command open हो चुका है, सिर्फ run बोलने क के वज़ा से यह run command open होगा, ठीक है, तो यह AI का पूरा का पूरा जो example है, यह मैं आपको इतका बड़े वीडियो में दूंगा, ठीक है, तो उमीद करता हूँ, यह चीजे आपको पसंद आएंगी और Python users इसको जरूर सीखना चाहेंगे, तो चलिए बेट कीजिए इस वीडि झाल दो